अगर आपकी जिन्दगी में एक तरफा प्यार है आप किसी से प्यार करते हैं लेकिन अपनी बात नहीं कह पा रहे हैं तो इस वजीफे की सहायता से आप अपनी मन की बात पूरी कर सकते हैं दोस्तों इसकी सिर्फ एकी शर्थ है कि जिसके बारे में आप ये वजीफा पढ़ना चाहते हैं या करना चाहते हैं उनसे आपको सची महबबत होनी चाहिए किसी भी नाजायस मकसद को करने के लिए या किसी भी नाजायस काम के लिए आपको इसका बिलकुल भी काम नहीं करना है बिलकुल भी इसको नहीं करना है आपको ये बात अपने दिमाग में अच्छी तरह से रखनी है कि इसका आपको इस्तमाल सिर्फ और सिर्फ तभी करना ह जब आपका मकसद जायज हो. इस तरह से आप इस वजीफे को जब करेंगे तो आपको इसका result तुरंथी मिलेगा. ये सिर्फ एक दिन के अंदर-अंदर आपको उपना result देता है. इस वजीफे में आपको क्या करना है की सबसे पहले तो आपको इसे किसी भी समय आप कर सकते हैं तो वजू कर लेना है और उसके बाद एक जगे बैठ जाओं है इस बात का धिमान रखना है कि ऐसी जगे पर बैठना है जापर कोई भी आपके आसपास में ना हो उसके बाद आपको दुरूदे पाक पढ़ना है पांच बार पढ़ने के आपको पढ़ना है सुरा इकलास सुरा इकलास आपको ग्यारा बार पढ़ना है और उसके बाद अपनी जो महबबत है उनका नाम लेना है महबबत का नाम आपको सिर्फ तीन बार लेना है और उसके बाद आपको दुरूदे पाक दुबारा से पढ़ना है तीन बार इस तरह से पूरा जो तरीका है वो मैं आपको दुबारा बता देती हूँ आपको सबसे पहले दुरूदे पाक पढ़ना है पाँच बार फिर उसके बाद सुरा इकलास पढ़ना है आपको और अपनी महबबत का नाम लेना है एक बार और उसके बाद आपको दुरूदे पाक तीन बार पढ़ना है, तो इस तरह से आपका ये वजीफा पूरा हो जाएगा और जब ये पूरा हो जाए, उसके बाद आपको क्या करना है कि अपनी महबद की तस्वीर अपने जहन में रखते हुए आपको इसके बाद कुछ भी नहीं करना है, क्योंकि ये वजीफा आपका खतम हो चुका होगा लेकिन आपको इस पर पूरी तरह से यकीन करना है कुछ घंटों के अंदर अंदर ही आपकी महबत का आपके पास कॉल आएगा या फिर मेसेज आएगा आपको वो खुद मिलने के लिए वक्त मागेंगी आपसे मिलने के लिए वो तड़पने लग जाएंगी तो ये वजीफा आप जरूर करके देखिए इससे आपको तुरंत रिजल्ट मिलेगा मौलाना सहाब ने अपने बहुत सारे लोगों को ये वजीफा बताया और उनके सारे काम पूरे हुए उसके बाद ही हम अपने यूट्यूब के दर्शकों के लिए इसे बना रहे हैं तो अगर आपका कोई सवाल हो तो आप हमें कॉल कर सकते हैं हमारे नमबर पर अगर आप चाहते हैं कि हम ये वजीफा आपके लिए करें तो वो भी हो सकता है इसकी इजाज़त आपको तभी मिलेगी अगर आप इसे सच्चे मन से पूरे यकीन से और जायस काम के लिए कर रहे होंगे झाल झाल